तो दोस्तों हम अपने चैनल पर यह चाह रहे हैं कि जो मूर्तिकार हैं आप लोगोंने फोटो स्टेटस लगाई बहुत अच्छी बात है लेकिन आप लोग ये तो बताइए कि उस मूर्ति का क्रडिट कार को तो आप प्रमूट करिए जिसने उस मूर्ति को बनाया है उसके ल इन्हों से जलने वाला भाई है अब देखिए ऐसा तो है नहीं है मैं तो दरसल वीडियो में ये बताना चाह रहा था कि वाइरल होने की कला केबल कलाकार को जाना चाहिए देवी जी ने उल्टा समझ लिए अब ये भाई साब क्या कह रहा है आप जैसे लोगी कारण डूनत हैं और कुँछ नहीं हाता है तो यहीं आप करने कोई क्योवाइरल हो रही तो होनेव दीजिए लोगों की पसंद है हमको तो लग रहा है कि आपको देखा नहीं जा रहा है अरे भाई हमको ऐसे क्यों लगेगा हम तो हम तो केबल पबन प्रजापती जी को परबूट कर रहे हैं आप हमारी वीडियो में देख रही कम से कम हमने दस वीडियो केबल पबन भाई की लिए वनाई है बूबी उनकी मूर्तियों के अन्यकलाई भी दियें आप जाके देखिए प्लेलिस्ट में अब यह भाई क्या होना है ओ है लो बत्तमीज ऐसी कसम नहीं देते किसी को अच्छा आप कसम मत दीजिए अपने बॉइफ्रेंड को तो आप बहुत अच्छे से कसम देती होंगी यह यह इस प्रकार या मैं यदि आप पर यह पलट के बूलू तो आप पर कैसे गुजलेगा हाँ समाज में यह कुडितिया जरूर है भाई देखो कुछ नहीं है हम केबल प्रजापती जी की मूर्ति को प्रमोट कर रहे हैं हमारा सीधा सा उद्दे से वीडियो वायल होने का पूरा क्रडिट क केबल पवन भाई को जाना चाहिए और और कुछ नहीं कर रहे हैं अब अब्र कमेंट आप लोग कर रहे हैं यह आपकी बहुत अच्छी समझ है हमारा इससे कोई नाता नहीं है यह वीडियो हम केबल पवन भाई के प्रमोट के लिए बना रहे हैं आपको अच्छ लगे या ना लगे इसमें हमारी कोई नहीं है कि हमारा फुदिस केबल पवन भाई को प्रमोट करना यदि आपको प्रमोशन करा यदि आप भी थोड़ी बहुत वाइरल कलाकार की सहायता कर सकते हैं तो आज फिर से दो दिन और बची हुए हैं उसकी फोटो लगा है स्टेटस लगा ह ताकि वो जादा से जादा लोगों में फैमस हो वायरल हो और इस वीडियो के माद देम से भी लोगों को पहुँचा है और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और यह फालतु के कमेंट करना बंद करिए माता रानी सब देख रही है किसके मन में क्या है क्या नहीं है तो पि बेल आइकन ज़रूर पेस करें हमारी नीज वीडियो